मन को सही संगत की ओर ले जाना है, नाक को सही गंध की ओर ले जाना है, आंख को सही दृश्य की ओर ले जाना है, कान को सही शब्द की ओर ले जाना है, शरीर को, त्वचा को सही स्पर्श की ओर ले जाना है। कि सौ आसमानों को और दो जहानों को छोड़ के आई तेरे पास। तो संगत उसकी करनी होती है जो सौ आसमानों को, दो जहानों को, सबको छुड़वा दे। शिव वो हैं जो ताकत देते हैं। तो पुष्टिवर्धनम, महादेव पुष्टि का वर्धन करते हैं। कैसे? कुछ हटा करके। इसीलिए उनका संबंध तांडव और प्रलय से है। वो हटाते हैं, वो तोड़ते हैं, वो तोड़ते हैं। इसीलिए जब भी वेदांत की बात आती है वहां पर उच्चतम स्थान फिर शिव का होता है।
नमस्ते सर।
जी।
अ, आज मेरा सवाल मंत्र और उनकी शक्तियों को लेकर है। अ, जैसा कि आप बता रहे थे कि आप अपने इष्ट देव के पास तभी जाते हो जब आपको या तो कामना पूर्ति करनी होती है या तो आपको भय होता है। तो मेरा सवाल यह है कि अगर कोई व्यक्ति है जिसको कामना पूर्ति या तो भय से भी बचना है, तो क्या मंत्रों या उनके साउंड में कोई ऐसी विशेष शक्तियाँ होती है, या जिसे बिना अर्थ जाने अगर मैं रिपीट भी करूँ तो क्या उससे कोई कामना, मेरी कोई कामना पूर्ति हो जाए, या तो मुझे कोई ऐसा सुरक्षा कवच मिल जाए जिससे मेरी सारी आप, आपत्ति में सब आपत्तियों से अ, मैं बच सकूँ। ऐसा कोई मंत्रों में ऐसा कोई विशेष शक्तियाँ होती है?
देखिए, बिना अर्थ जाने एक बार नहीं, एक लाख बार भी आप मंत्र का उच्चारण करेंगे, दोहराएंगे तो भी कोई लाभ नहीं होगा। हम्म? समस्या कोई कानों को थोड़ी है कि कान में कुछ पड़ जाएगा तो आ, समस्या दूर हो जाएगी। समस्या अहम को है और अहम के पास एक ही समस्या होती है, अज्ञान, जिसे झूठा ज्ञान भी कहते हैं। अहम ज्ञान से तो हमेशा भरा होता है, पर वो ज्ञान झूठा ज्ञान होता है। किस ज्ञान की बात कर रहे हैं? अपने विषय में जो ज्ञान है। अहम के पास स्वयं को लेकर के एक झूठी मान्यता होती है, अपने बारे में उसका एक झूठा विश्वास होता है। वही जो अपने बारे में उसका झूठा विश्वास है उसे कभी अज्ञान बोला जाता है और कभी मिथ्या ज्ञान बोला जाता है। वो एक ही बात है, अज्ञान बोलिए या मिथ्या ज्ञान, बल्कि ज़्यादा सही है कि मिथ्या ज्ञान बोला जाए। तो आप को कोई समस्या है, आपने कहा भय है, तो भय इसलिए क्योंकि आपके पास मिथ्या ज्ञान है। आप कोई चीज़ पकड़ के बैठे हो, कोई आपने झूठी बात पकड़ ली है और आपको लगता है वो बात सही है, उसी के कारण आपको भय हो रहा है या तकलीफ हो रही है, जो भी कुछ हो रहा है, बेचैनी हो रही है।
अब आप कुछ सुन रहे हो जिसका आपको मतलब ही नहीं पता, तो उससे आपका वो मिथ्या ज्ञान दूर कैसे हो गया? बल्कि वो मिथ्या ज्ञान और बढ़ गया ना। पहले आपकी समस्या ये थी कि आप नासमझ थे, यही आपकी समस्या का कारण है। इसी नासमझी से, नासमझी माने बोधहीनता, उसी नासमझी से डर आता है, तमाम तरह की चिंताएं आती हैं, व्याकुलताएं आती हैं, क्लेश आता है, पता नहीं जितनी भी चित्त की बेचैनियां सब आती हैं। अब आपने कुछ सुन लिया जिसको आप नहीं समझ रहे, तो मूल समस्या ही ये है कि आप नासमझ हैं। उसी नासमझी से आपके तमाम चित्त में विकार पैदा हो रहे हैं। तो न समझना ही समस्या है। न समझने की समस्या दूर करने के लिए आपने मंत्रोच्चार करा और उस मंत्र को भी आप नहीं समझते, तो न समझने का उपचार न समझने से कैसे हो जाएगा, ये बता दीजिए। न समझने का उपचार न समझने से कैसे हो जाएगा? लोग इसमें उदाहरण दिया करते हैं, लोग कहते हैं आप दवाई खाते हो, क्या आपको पता है कि दवाई में क्या क्या है? उसके बाद भी दवाई फ़ायदा कर देती है ना। वैसे ही मंत्र होता है, भले ही आपको मंत्र का अर्थ नहीं पता, लेकिन मंत्र फ़ायदा कर देगा। पागल, दवाई भी शरीर का रोग दूर कर सकती है, चित्त का रोग नहीं। शरीर जड़ है तो जड़ शरीर के रोग को जड़ दवाई हटा सकती है। अहम को तो उच्चतम चेतना चाहिए, और जिसको उच्चतम चेतना चाहिए उसको तुम जड़ता दे दोगे तो उसका रोग कैसे दूर होगा? तो शरीर की दवाई का उदाहरण चेतना के रोग पर ठीक नहीं बैठता। वो उदाहरण देकर के लोगों को भ्रमित ना किया जाए। जब समस्या ही ये है कि बोधहीनता है, मैं नहीं समझता, बोध की कमी ही समस्या है सबकी, एक एक प्राणी की, तो आप उसे कोई ऐसी चीज दे रहे हो जिसको वो और नहीं समझता, पहले ही वो जिंदगी को नहीं समझता, उसके साथ जो कुछ हो रहा कुछ नहीं समझता, इसीलिए वो परेशान है। फिर आपने उसको एक मंत्र दे दिया, उस मंत्र को भी नहीं समझता, तो न समझने से न समझने का इलाज कैसे हो जाएगा? न समझने का इलाज क्या है? समझना। तो मंत्र निश्चित रूप से बड़े अद्भुत हैं। मैं मान रहा हूं कि आप वैदिक ऋचाओं की बात कर रहे हैं, आप उपनिषदों के श्लोकों की बात कर रहे हैं, आप आप भगवद गीता के श्लोकों की बात कर रहे हैं, आप उनको ही मंत्र मान रहे होंगे। मैं ये ये समझ रहा हूँ कि आप इनको आप मंत्र मान रहे हो। यहाँ तक कि आप आप जो संतों के दोहे भी हैं, आप उनको भी दोहराओ तो उनको भी मंत्र माना जा सकता है। उनमें से भी अगर कुछ ऐसा है जो सचमुच आपकी नासमझी दूर करता है, जिसका सुमिरन आपको सहायक होगा, उसको ही मंत्र माना जा सकता है। तो वो बातें आपकी नासमझी को दूर करती हैं, इसलिए सहायक होती हैं। आप कुछ कह रहे थे?
जैसे हमारे यहाँ महामृत्युंजय जो मंत्र है उनको लेकर बहुत सारी मान्यताएं होती है। जैसे उनका अगर कोई जाप करते हो आप तो आपकी उम्र लंबी हो जाती है, आपको कोई भी शारीरिक या तो मानसिक बीमारी नहीं होगी, आपको सभी ग्रहों के प्रभाव से मुक्ति हो जाती है, या तो फिर कोई भूत प्रेत फिर आपको फिर आ, सभी से बच जाते हो। और इसमें ये भी मतलब बहुत सारी बड़ी बड़ी संस्थाएं वो ये भी बताती है कि ये जाप करना कैसे है, तो उसमें बताते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त में जाप करना है, जाप करने से पहले नहा लो, ये आसन में बैठ के जाप करना है, हाथ में रुद्राक्ष होना चाहिए। पर ये कहीं नहीं बताते कि आपको अर्थ भी समझना है।
नहाना अच्छी बात है, नहा लो, कोई समस्या नहीं। नहाने से तन की सफाई हो जाएगी, मुझे नहाने से क्या आपत्ति है। पर भाई नहाने से मंत्र नहीं समझ में आ जाना है। हाँ, नहाने से नींद खुल जाए, उससे मंत्र समझने में सहायता हो जाए तो अलग बात है, नहा लो, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह उठ कर के ब्रह्म मुहूर्त में आप मंत्र जाप करना चाहते हो, कोई समस्या की बात नहीं, अच्छा समय, सुबह उठते हो, शोर कम रहता है और व्यवधान कम रहते हैं उस समय। लेकिन सुबह उठने भर से मंत्र से लाभ नहीं हो जाना है। कोई सोचे कि ब्रह्म मुहूर्त में कुछ विशेष होता है उससे कुछ मिल जाएगा, उससे नहीं कुछ मिल जाना है। और भी जो भी बातें बोली जाती हैं वो सब ठीक हैं, लेकिन उनका कोई पारमार्थिक आत्यंतिक महत्व नहीं है। आखिरी बात तो यही है कि समझे कि दादा नहीं समझे, और अगर नहीं समझे तो चाहे ब्रह्म मुहूर्त में उठे हो, चाहे सौ बार नहाए हो, उससे फिर कुछ नहीं होता है। मीन सदा जल में रहे और धोए बास न जाए। हम्म, नहाए धोए क्या भया, तो कुछ नहीं होता। मन का मैल हटाना सबसे महत्वपूर्ण बात है ना। नहाए धोए क्या भया, जो मन मैल न जाए। तो मन का मैल हटाना, आप सुबह उठ के तुम घिस रहे हो सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में, इतनी ठंड है आजकल, क्या सुबह मंत्र लायक भी तो बचना है ना, कहीं ऐठ गए पूरा फिर क्या करोगे। हम्म भाई मैं सुबह नहाने वालों से क्षमा प्रार्थी हूँ, मुझे कोई आपत्ति नहीं है सुबह नहाया जाए, बिल्कुल एकदम सुबह नहाइए, एकदम चार बजे नहाइए दादा, आपकी ज़िंदगी आपका शरीर, आप कुछ भी करें। लेकिन मैं बस यही निवेदन करना चाहता हूँ कि उससे आपको मंत्र लाभ नहीं हो जाएगा। हम्म मंत्र जिसका हेतु है वो प्राप्त नहीं हो जाएगा। हम्म बाकी अच्छा है। महामृत्युंजय मंत्र की आप बात कर रहे हैं। भारत में गायत्री मंत्र के साथ साथ जो मंत्र सबसे ज़्यादा प्रचलित है उनमें महामृत्युंजय मंत्र भी है। उसके अलावा कुछ पिछले कुछ सालों में कुछ तंत्र संबंधी मंत्र हैं, वो बहुत प्रचलित होने लग गए हैं।
और इनको बहुत दोहराया जाता है। आप अगर जा कर के गूगल या यूट्यूब पर भी थोड़ा सर्च करेंगे तो महामृत्युंजय मंत्र से संबंधित आपको इतनी भ्रांतियां मिलेंगी, इतनी भ्रांतियां मिलेंगी कि आप एकदम मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। <laughs> मंत्र से और कोई लाभ हो ना हो, लेकिन मंत्रमुग्धता मिल जाएगी कि ये क्या हो गया। तो इसमें बोलते हैं इसका मृत्यु से संबंध है ना, तो बोलते हैं कि ये अगर इतनी बार सुन लो, दोहरा लो इतने दिनों तक, तो ऐसे एक कवच बन जाता है आपके चारों ओर, शरीर के चारों ओर। उसमें कहीं कहीं पर वीडियो वगैरह में बना के दिखाते हैं कि ये देखो ये कवच है। तो और, और जिसके कवच बन गया उससे पूछ लो कि श्लोक के एक शब्द का अर्थ बता दो, कहेंगे अर्थ तो पता नहीं, ध्वनि से सब कुछ होता है, ध्वनि से। अरे भाई, जब शब्द में अर्थ है तो अर्थ समझने से तुम्हें किसने रोका है? अगर मात्र ध्वनि से काम होना होता तो अर्थवान शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है यहां पर? जब ऐसे शब्दों का प्रयोग है जिनका अर्थ होता है, और कैसे ऊंचे शब्द हैं, क्या अद्भुत उनका अर्थ है। हुँ? आप पढ़ो, उसको समझो तो चेतना क्या शुद्धि पाती है, क्या ऊंचाई पाती है। उस अर्थ को छोड़ के आप कह रहे हो कि मैं तो सस ध्वनि का ग्राहक हूं, तो ऐसे नहीं बात बनेगी ना। आपको दिख रहा है प्रदीप जी?
हाँ।
तो ये हमारे सामने महामृत्युंजय मंत्र है और ऋग्वेद से इसका संबंध है। हालांकि यजुर्वेद में भी ये पाया जाता है, पर हम इसको जब भी बात चलेगी तो ऋग्वैदिक मंत्र ही कहते हैं। अब ध्वनि पर क्यों जाना जब इतना सुंदर अर्थ हमें उपलब्ध है। ओम, ओम क्या है? ओम पर मैंने बहुत बहुत बार बात करी है, ठीक है। उपनिषद ओम को कैसे समझाते हैं? हम्म अ, उ और म। अ, उ और म किसके प्रतीक हैं? चेतना के तीन तलों के, या चेतना की जो तीन अवस्थाएं हैं उनके प्रतीक होते हैं, ठीक है ना। अ किसका होता है? अ, अ किसका है? और उ और म, और फिर क्या आता है इनके बाद? मौन। तो हम कैसे बोलते हैं? ओम। हम्म आप मिट रहे हो। अंत में सुषुप्ति भी मिट जा रही है और मौन में समा जा रही है। ओम का अर्थ है वो मिटना याद रखना। इसीलिए इतने मंत्र हैं जिनका आरंभ ओम से होता है। यहाँ तक कि जो हमारे सब शांति पाठ हैं, हैं तमाम उपनिषदों के, उनमें अंत में हम कहते हैं ओम शांति शांति शांति। और कई बार तो ओम कहना ही पर्याप्त होता है। प्रणव अपने आप में संपूर्ण मंत्र है। कहने वालों ने कहा है कि पूरा वेदांत ओम में समाया हुआ है। तो ओम का बड़ा महत्व है। लेकिन आप बस ओम ओम कहोगे, ओम का अर्थ जाने बिना, तो ओम से आप लाभ नहीं पाओगे। ओम का मतलब है चेतना की जो तीनों अवस्थाएं हैं, जागृति, स्वप्न, सुषुप्ति, ठीक है। मैं इन तीनों को समझूं, तीनों को अपने सामने रखूं, साफ साफ जानूं कि अहंकार इन तीनों ही अवस्थाओं में कैसे कैसे सक्रिय रहता है, क्या पाना चाहता है, और फिर वो जो पाना चाहता है मैं उसमें प्रविष्ट हो जाऊं। किसमें? मौन में। तो ओम में जो असली बात है वो है जैसे मंदिर में आप घंटा बजाते हो तो ध्वनि कैसे आती है? बहुत देर तक वो क्या करती रहती है? वो टेपर डाउन करती है, वो एकदम नहीं मिट जाती, वो धीरे धीरे मौन में घुलती चली जाती है। तो ओम एक प्रार्थना है कि वैसे ही मैं भी अपने सतत प्रयासों से धीरे धीरे घुलता चला जाऊं, और मुझे उम्र अवधि दी ही इसीलिए गई है ताकि मैं घुल जाऊं। अ, उ और म तो ठीक है, उसके बाद मौन मुझे मिल जाए, यही प्रार्थना है। ओम इसका सूचक है। तो ओम से शुरुआत होती है। फिर क्या आता है? त्र्यंबकम। अंबक माने होता है नेत्र, अंबक माने नेत्र, आंखें। और त्रय से क्या आशय होता है? तीन। तो शिव, महादेव शिव, उनको इस मंत्र में संबोधित किया जा रहा है, हे तीन आंखों वाले, हे तीन आंखों वाले। जैसे ओम में भी अ, उ और म के बाद जो चौथी अवस्था है मौन की, तुरीय आत्मा, वही जो चौथा है वही तुरीय, उसी को आत्मा भी बोलते हैं, वही ब्रह्म है, वही आखिरी है, वही लक्ष्य है, वही साध्य है। वैसे ही जब हम तीन आंखों की बात कर रहे हैं तो यहाँ जो तीसरी आंख है ये अद्वैत का द्योतक है। दो आंखें द्वैत का द्योतक होती हैं, दो आंखें आपको जगत में बांध कर रखती हैं। महादेव शिव विशिष्ट इसीलिए हैं क्योंकि उनके पास यहाँ तीसरा नेत्र है और समस्त साधना का लक्ष्य ही होता है उसी तीसरे में प्रवेश कर जाना। ओम में जो चौथा है वो त्र्यंबकम में तीसरा है, वो एक ही दोहराव ही तो है, नई बात तो कोई होगी नहीं। तरीके तरीके से उसी एक सत्य को दोहराया जाता है, एकम सत्य। तो वो जो तीसरी आंख है, दो आंखें कहाँ को देखती हैं? बाहर को देखती हैं। तीसरी आंख किसका प्रतीक होती है? स्वयं को देखने का। तो जिसकी तीसरी आंख है वो आत्मज्ञानी है, वो स्वयं को देखता है। तो, तो त्र्यंबकम, हे तीन आंखों वाले महादेव, तो महादेव से स्तुति की जा रही है, उससे बात करी जा रही है जो स्वयं को देख सकता है। संदेश क्या है? सिर्फ उसी से बात करो जो स्वयं को देख सकता है। महादेव के अलावा कौन है जिससे बात करी जाए? हम क्यों किसी और से बात करके, दो आंखों वालों से बात करके क्यों समय नष्ट करें अपना? जीवन में अवधि कितनी मिली है पता नहीं, और जितनी मिली है उसको भी दो आंखों वालों से ही हम बात करके नष्ट कर दें। नहीं, मुझे बात किससे करनी है? जिसके तीसरी हो, जो आत्मज्ञानी हो। महादेव अंतिम सत्य के प्रतीक हैं। आत्मा, अंतिम सत्य क्या है? आत्मा। वो वाली आत्मा नहीं जो पेट में घुसती है और फिर मौत पे फुर्र से बाहर निकल जाती है। आत्मा माने वेदांत का अंतिम सत्य, ब्रह्म। ब्रह्म, हम्म, प्रज्ञानम ब्रह्म, ठीक है, अयम आत्मा ब्रह्म, वो वाला आत्मा, वो आत्मा नहीं जो आज जन संस्कृति में चलती है कि हाय मेरी आत्मा और ये सब जीवात्मा। जीवात्मा आत्मा नहीं है, जीवात्मा और आत्मा में अंतर करना सीखो। जीवात्मा भ्रम है, जीवात्मा मिथ्या है, जीवात्मा अहंकार का ही दूसरा नाम है। जीवात्मा माने वो जीव ने जिसको भ्रम से आत्मा समझ लिया है। जीवात्मा माने वो जिसको बुद्ध ने अनात्मा कहा था। तो जब आत्मा कहा जाए तो ये मत समझ लीजिएगा कि उसी आत्मा की बात हो रही है कि फलाने के आत्मा चढ़ गई है, या कि आसमान में आत्माएं घूम रही थीं, या कि हमारे घर पे बुरी आत्माओं का साया है, उसकी बात नहीं हो रही आत्मा में। जब वेदांत में आत्मा कहा जाए तो बहुत ऊंचा शब्द है, एकदम आखिरी शब्द है। शिव आत्मा स्वरूप है, शिव ब्रह्म स्वरूप है, ठीक है। तो त्र्यंबकम यजामहे, हम यज, यज से क्या याद आता है? यज से क्या याद आता है? हाँ, जोड़ना, हम्म, आहुति, पूजा, अर्चना, उसके लिए यजामहे। हम शिव की आराधना करते हैं, हम शिव को संबोधित कर रहे हैं, हम शिव के सामने करबद्ध खड़े हुए हैं। सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, शिव के साथ ये दोनों शब्द जोड़ के देखे जा रहे हैं। प्रदीप जी आप बताओ, आपको नहीं मतलब पता तो सुगंधिम से आप क्या मतलब निकाल लोगे? सुगंध, और क्या मतलब निकाल लोगे? अब शिव के साथ सुगंध को क्यों जोड़ा जा रहा है? आत्मा का विषयों और, और विषयों से संबंधित इंद्रियों से क्या लेना देना?
गंध किसका विषय है? इसका, नाक का। तो सुगंध क्यों कहा जा रहा है और पुष्टिवर्धनम क्यों कहा जा रहा है? या शारीरिक स्वास्थ्य बढ़ाने की बात हो रही है, क्या पहलवानी की बात हो रही है? ये क्या बात हो रही है यहाँ पे? ओम ने तय कर दिया क्या बात हो रही है। जिसने ओम को नहीं समझा वो आगे कोई बात नहीं समझ पाएगा। इसीलिए ओम एकदम आरंभ में बैठा हुआ है, पहले मुझे समझो। ओम द्वारपाल है। ओम कहता है जो मुझे समझ गया वो आगे का एक एक शब्द समझ जाएगा, जो मुझे ही नहीं समझा वो हजार बार इस श्लोक को दोहराए कुछ नहीं पाएगा। तुम दोहराते रहो कुछ नहीं पाओगे, तुम ओम को ही नहीं समझे हो। सुगंध से आशय है सूक्ष्म। सूक्ष्म फूल देखा होगा, सुगंध देखी है कभी? तो सुगंध से आशय है वो जो अदृश्य होकर व्याप्त हैं सुगंध की तरह। किसी बाग से आप चार पाँच सौ मीटर दूर भी हो, बढ़िया फूलदार बाग से, रात का समय है, जैसे रजनीगंधा खिला हो खूब, हम्म, और क्या आ जाती है? सुगंध आ जाती है। रात है, दिखाई तो कुछ नहीं पड़ रहा, और दूरी भी है, कुछ दिखाई पड़ रहा है, लेकिन क्या आ गई? सुगंध। तो इसलिए शिव को यहाँ पर सुगंध कहकर उनकी ओर इंगित इशारा हुआ है, सुगंध। इसका अर्थ ये नहीं है कि जब मंत्र जाप करो तो अगरबत्ती जला ली। कह रहे क्यों भाई ये धूप जला के काहे को मंत्र जाप कर रहे हो? बोल रहे क्योंकि मंत्र में आता है सुगंधिम पुष्टिवर्धनम। और केला खा के क्यों कर रहे हो पुष्टिवर्धनम? अगरबत्ती जलाई, केला खाया, अमरूद खाया, क्या कर रहे हो पुष्टिवर्धनम? यही हमारा हाल है। बड़ा मुझे दुख होता है अपने राष्ट्र का ये हाल देख करके। समझ में आ रही है बात कुछ ये? हम्म? तो ओम तय करेगा कि यहां पर सुगंध से आशय सूक्ष्मता से है, और आत्मा क्या है? अणुरणीयान, जो अणु से भी अणुतर है, सूक्ष्म से भी सूक्ष्मतर है, उसको आत्मा कहते हैं। ये उपनिषदों की उद्घोषणा है। तो सुगंध जो सूक्ष्म है, हम्म, सुगंध। शिव अगर सुगंध की प्रतिमूर्ति हैं तो ये बात उन तक पहुंचने का रास्ता भी बता रही है हम दो आंख वालों को। हम तो दो आंख वाले, हम कहाँ आत्मज्ञानी हैं, हमें कैसे पहुंचना है? आंख माने इंद्रिय। अपनी इंद्रियों को सदवस्तु की ओर ले जाओ, अपने मन को सत्संगति की ओर ले जाओ, अपने कानों को सत शब्द की ओर ले जाओ और अपनी नासिका को सुगंध की ओर ले जाओ।
मन को सही संगत की ओर ले जाना है, नाक को सही गंध की ओर ले जाना है, आंख को सही दृश्य की ओर ले जाना है, कान को सही शब्द की ओर ले जाना है, शरीर को, त्वचा को सही स्पर्श की ओर ले जाना है। सही स्पर्श क्या है ये ओम ने बता दिया। सही स्पर्श वो है जो आपको तीन से हटा के चौथे में डाल दे। तीन में तो कोई भी डाल सकता है। तीन में डालने का मतलब क्या है कि आपको जागृत अवस्था में किसी ने चाय दे दी, अभी चाय जागृत अवस्था में ही पियोगे, सपने में तो कौन पीता है चाय। तो ऐसे की संगत करने से कोई लाभ नहीं जो चाय ही पिलाता रह गया जिंदगी भर। <coughs> हम्म, दूसरा तरीके की संगति क्या हो सकती है जगत की, कि कोई सपनों में आने लग गया कामना बन के, कामना बन के सपनों में आ रहा है, सपनों का राजकुमार सपनों की रानी हो गया। ऐसे की संगति करने से कोई लाभ नहीं जो स्वप्न का विषय बन जाए, जो चाय पिला दे, पेट भर दे, धन दे दे, वो किसका विषय है? वो जागृति का विषय है। जो स्वप्न में आने लग जाए, जबरदस्त कामना बन करके सपनों में घूम रहा है कोई बिल्कुल घोड़े पे शहसवार, उसकी भी संगति करने से कोई फायदा नहीं है। और जो इतना मूर्छित कर दे कि सपना भी ना आए, बहुत गहरी हो जाए ना जब मूर्छा, तो सपना भी नहीं आता है। उदाहरण के लिए जो लोग कोमा में होते हैं उनको सपना नहीं आता, उनकी ब्रेन वेव से बहुत प्रयोग हुए, उन्हें सपने भी नहीं आ रहे होते। सपने आने शुरू हो रहे हैं तो इसका मतलब है आप कोमा से अब धीरे धीरे बाहर आ रहे हो। अगर सपने आने भी शुरू हो जाएं, ब्रेन एक्टिविटी कुछ शुरू हुआ है, माने आप सपने से बाहर आ रहे हो। आपको गहरा नशा हो जाए आपको सपना भी नहीं आएगा। तो आप बहुत थक करके या बहुत शांति की नींद में हो तब भी सपना नहीं आता, और बहुत गहरा नशा हो तब भी। अब कोई आपको ऐसी गहरी मूर्छा में डाल दे कि आपको सपना भी आना बंद हो जाए, एक तरह से आप सुषुप्ति में चले जाओ, ऐसे की संगति से कोई फायदा नहीं। संगति ऐसे की चाहिए जो आपको चेतना की सब अवस्थाओं से उठा करके सीधे तुरीय में धकेल दे, जिसका प्रेम ऐसा हो कि आप तीनों को लांघ जाएं कहें चौथे के लिए। फिल्मी गाना था एक, फिल्मी ही था, पर बड़ा अर्थ रखता था। जिसने लिखा था पता नहीं उसने अर्थ सोचा था कि नहीं सोचा था, वो दस साल पहले का है। पर जब मैंने सुना था उसको, मैंने कहा लिखने वाले ने क्या लिख दिया, ये कहाँ को आमंत्रण दे दिया है। यही तो खेल है आत्मा का, हमें पता भी नहीं होता और हम अपने सारे गीत आत्मा के लिए ही लिख रहे होते हैं, मुक्ति सत्य के लिए। तो ऐसा सौ आसमानों को और दो जहानों को छोड़ के आई तेरे पास, नहीं याद है?
एक है फिल्मी गाना ही है कि सौ आसमानों को और दो जहानों को छोड़ के आई तेरे पास। तो संगत उसकी करनी होती है जो सौ आसमानों को, दो जहानों को सबको छुड़वा दे। अभी हम बात कर रहे हैं कि कम से कम भैया चेतना की तीन अवस्थाओं को तो छुड़वाई दे, वो सत्संगति है। उसी तरह से फिर सद शब्द कौन सा है, सही शब्द कौन सा है जो सब छुड़वा दे और आपको मौन में ले जाए। सही शब्द वो है जो आपको मौन में प्रविष्ट करा दे। सही दृश्य कौन सा है जो आपको दृश्य के अतीत ले जाए, जहां जो दिख रहा है उससे आगे का कुछ दिख जाए। वैसे ही सही गंध कौन सी है जो आप में कामनाओं का और संचार न कर दे, बल्कि आपकी कामनाओं को और। तो जब महादेव के लिए सुगंधिम से इंगित होता है तो वहां आशय है सूक्ष्म बल्कि सूक्ष्मतम आत्मा, और उसी से हमें पता चलता है, साध्य के ही वर्णन से हमें साधना का या साधन का पता चलता है। साधन क्या है कि सही संगति ही साधन है। सही संगति में इंद्रिय के सब विषयों की सही संगति आ गई। सही, ये भी सही होना चाहिए, ये भी सही होना चाहिए, ये भी सही होना चाहिए, ये भी सही, ठीक। और सही है कि नहीं ये कैसे जाने? भैया मुझे पार ले जा रहे हो कि नहीं? जो मुझे पार ले जाए वो सही है, जो दृश्य पार ले जाए वो दृश्य सही है, जो शब्द पार ले जाए वो शब्द सही है, जो स्पर्श पार ले जाए वो स्पर्श सही है। उसी को छुएंगे जिसको छूने से पार लग जाते हो, सबको छुएंगे ही नहीं। जिसको छूने से पार लग जाते हो उसी को छुएंगे, जिसको सुनने से पार लग जाते हो उसी को सुनेंगे, नहीं तो सुनेंगे नहीं। बाकी शब्दों का क्या करेंगे? वही जो आज हमसे मुनि कह रहे थे, अनादरम कुरु, भग, तुझे नहीं सुनते, सुनते ही नहीं। ये थोड़े कि इसको भी सुनते उसको भी सुनते, ये भी सुना वो भी सुना, क्या करा, दवाई बहुत सारी खाई और क्या खाया, अरे सब बराबर है तो कीचड़ भी तो खाया साथ में। ऐसे नहीं होता, अनादर करना सीखना पड़ता। समझ में आ रही बात? पुष्टिवर्धनम, पुष्टिवर्धनम से क्या आशय होगा? अब ये भी ओम ने बता दिया। सारी बात ही क्या करने के लिए है? अंत तक, आत्मा तक जाने के लिए है ना। सारी बात किसके लिए? अहंकार के लिए। अहंकार को आत्मा तक ले जाना है। अहंकार मानी ये जो बिलखता हुआ हमारा स्व है, जो मैं है भीतर, जो हमेशा तड़पड़ता ही रहता है, उसको ले जाना शांति मुक्ति तक, यही है सारा लक्ष्य पूरे काम का। तो पुष्टिवर्धनम, पुष्टि माने क्या होता है? ताकत, मजबूती। तो महादेव को कहा गया महादेव वो हैं जो ताकत देते हैं, जो पुष्टि का वर्धन करते हैं। अहम को ताकत की जरूरत है ताकि वो आदत को छोड़ करके प्रेम को वरीयता दे सके। आदत की ओर जाने के लिए ताकत नहीं चाहिए, कमजोर से कमजोर आदमी भी आदत का अनुगमन कर लेता है, पर प्रेम की ओर जाने के लिए बड़ी ताकत चाहिए।
गिरने के लिए कोई ताकत चाहिए? गिर जाओ। उठने के लिए ताकत चाहिए। तो पुष्टिवर्धनम, शिव वो हैं जो ताकत देते हैं। इसी को पलट के कहो तो फिर मुझे जीना कैसे है? मुझे ऐसे जीना है कि मेरी ताकत बढ़ती रहे। और ताकत बढ़ रही है पता कैसे चलेगा? ताकत बढ़ रही कैसे पता चलेगा? मैं आदत तोड़ पा रहा हूं कि नहीं, मैं अपने पुराने ढर्रे, पुराने पैटर्न्स, पुरानी वृत्तियां, ये सब तोड़ पा रहा हूं कि नहीं। अगर तोड़ पा रहा हूं तो मेरा पुष्टिवर्धन हो रहा है, नहीं तो कुछ नहीं हो रहा, जीवन नष्ट ही हो रहा है, कोई उसमें ना वर्धन ना संवर्धन, कुछ नहीं हो रहा मेरा। शिवत्व इसी में है कि आप अपने अतीत को, अपने अहम को, स्वयं को पूरी तरह तोड़ सको। यही ताकत की पहचान है। तभी आप सूरमा हो, वीर हो, ताकतवर हो, महावीर हो, अगर खुद को तोड़ सको। यही बात है पुष्टिवर्धनम। समझ में आ रही बात? ये समझनी ज़रूरी है बातें। ये नहीं समझोगे तो दोहराओगे तो क्या मिल जाएगा। लोग बीस बीस साल दोहराते रहते हैं, उनके मुंह देखो खच्चर की तरह घूम रहे हैं। इतना दोहराया क्या पाया? दोहरा तो एक टेप रिकॉर्डर भी सकता है, आपका मोबाइल दोहराने लगेगा, दोहराने भर से लाभ मिलता हो तो सबसे पहले मोबाइल को मुक्ति मिल गई होती। मोबाइल से ज़्यादा कोई दोहराता है? आपका मोबाइल दोहरा रहा है, आप तो हो सकता है सुन भी ना हो, नहीं सुनते हैं, इतनी बार दोहराया जा रहा है, आप आपका मन दूसरे कामों में मगन हो जाता है। मोबाइल ने तो सुना, मोबाइल मुक्त हो जाता है। मोबाइल नहीं मुक्त होगा क्योंकि मोबाइल कुछ समझता नहीं, नहीं तो सुना तो मोबाइल ने भी। मोबाइल नहीं मुक्त होगा क्योंकि मोबाइल कुछ समझता नहीं। तो आप भी जब समझते नहीं तो मुक्त कैसे हो जाओगे? समझ में आ रही है बात? बार बार के मूंडते भेड़ न बैकुंठ जाए। ये बार बार दोहराने वाली बात है ना, दोहरा रहे हो, भेड़ को बार बार मूंड रहे हो, उसके सारे बाल उतार दिए। तो संतों ने देखा कि ये बार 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 वाले काम चल रहे हैं, कभी बाल उतारने वाले काम, इतने सारे काम होते हैं जो बार बार करते हैं हम धर्म के नाम पे। कह रहे बार बार कुछ करने से मुक्ति नहीं मिल जाएगी, सिर्फ इसलिए तुमने कोई काम बार बार हजार बार कर दिया तुम्हें मुक्ति नहीं मिल जाएगी। बार बार के मूंडते भेड़ ना बैकुंठ जाए, भेड़ को तुम इतनी बार गंजा कर देते हो तो उससे कोई बैकुंठ पहुंच जाती है। समझना भी तो पड़ेगा, ज्ञान से तुम घबराते हो तो तुम्हारा क्या होगा? कुछ नहीं होगा, दोहराते रहो। समझ में आ रही है बात कुछ? उर्वा रुकम, उर्वा रुकम इसको ककड़ी को, ककड़ी, ककड़ी जानते हो ना, गर्मी में जो ककड़ी आती है, तो इव, इव माने उसी की तरह। तो अब ये बड़ा सुंदर यहाँ पर आपके सामने एक, एक, एक समझ लीजिए कि एक उपमा रखी गई है कि उसकी बेल होती है, देखा होगा जिन लोग थोड़ा सा गांव की तरफ, उसकी बेल होती है, और जहाँ थोड़ा रेतीला होता है मामला वहाँ पर उसको आमतौर पर नदी किनारे ज़्यादा उसको उगाते हैं गर्मियों में। उसको तोड़ना नहीं पड़ता, तोड़ सकते हो, कोई रोक नहीं रहा, पर तोड़ना पड़ता नहीं है। क्या होता है, वो अपने आप अपनी अपनी बेल से वो अलग हो जाती है पकने के बाद। तो ये जो ये जो मंत्र दृष्टा हैं, ऋषि हैं, हाँ, ऋषि अपने समझ लो बिल्कुल उच्चतम काव्यात्मक अंदाज में कह रहे हैं, कह रहे हैं जैसे वो ना पक करके चुपचाप अलग हो जाता है, बिना किसी को बताए, कोई आवाज़ नहीं, कोई हिंसा नहीं, कुछ नहीं, वो पक गया, वो अलग हो गया। वैसे ही मैं भी पक जाऊं और अलग हो जाऊं, ये मुक्ति का मंत्र है, ये मुक्ति का मंत्र है। मैं पक जाऊं, मैं अलग हो जाऊं। मैं किससे अलग हो जाऊं? ओम बताएगा। ओम से पूछिए, कोई भी प्रश्न अटक रहा है ओम से पूछिए, किससे अलग होना है? तीन से। तीन माने ये जो साधारण अहम केंद्रित चेतना है उसी की तीन अवस्थाएं होनी है, यही तीन है, इन्हीं तीन से अलग होना है। तो जैसे ककड़ी अलग हो जाती है परिपक्व होकर के, राइप होकर के, वैसे ही मैं भी अलग हो जाऊं अपने सब भ्रमों से। अहंकार स्वयं को छोड़ दे, अहंकार मिटे, आत्मा हो जाए। मिटने से बचने के लिए अहंकार संसार को पकड़ के रखता है और लाभ उसे कुछ मिलता नहीं। कह रहे हैं जिसको तुमने पकड़ कर रखा उसे तुम छोड़ दो, जैसे ककड़ी छोड़ देती है, क्योंकि ककड़ी अब पक गई, वैसे ही मैं भी पक जाऊं, मैं भी पक जाऊं, महादेव मैं भी पक जाऊं, मुझे पका दो, मुझे परिपक्व कर दो, मुझे मेरी निष्पत्ति तक पहुंचा दो। आनंद आ रहा है? कुछ नहीं आ रहा है? हाँ, सिर्फ दोहराने में ही आनंद मिलेगा? हम्म, आगे क्या है? बंधनान मृत्योर मुक्षीय। बंधनान, बंधनात, बंधन से, बंधनात, वो संधि में बंधनात, बंधनात बंधन से, हम्म, मृत्यु मुक्षीय, मृत्यु से मुक्ति, बंधन से मृत्यु से मुक्ति मिले। माँ अमृतात, जैसे बंधनात वैसे अमृतात, माँ माने नहीं, अमृत से नहीं, माँ अमृतात, माँ अमृतात, बंधन से मुक्ति चाहिए, बंधनात बंधन से मुक्ति चाहिए, माँ अमृतात अमृत से मुक्ति नहीं चाहिए, मृत्यु से मुक्ति चाहिए, मृत्यु और मुक्षीय, अमृत से मुक्ति नहीं चाहिए।
अहम किससे मुक्ति मांग रहा होता है बार बार? मैं बताता हूं, जितने लोगों ने देखना शुरू किया था रात में दस बजे, उनमें से बहुत लोग मुक्ति ले चुके हैं। अहम ने मुक्ति ले ली तो उसके लिए ऋषि कह रहे हैं महाअमृतात। अरे अमृत है भाई, अमृत से मुक्ति नहीं मांगा करते। और वो उन्होंने जोर देके कहा है, वो इतना भी बोल सकते थे कि हमें मृत्यु से मुक्ति दे दो। उन्होंने इतना ही नहीं कहा कि मृत्यु से और बंधन से मुक्ति दे दो, ये तो कहा ही कि बंधन से और मृत्यु से मुक्ति दे दो, साथ में अलग से जोड़ करके विशेष रूप से स्पेसिफाई करके क्या बोला, मामृतात, कि भैया मुक्ति जब बोल रहे हैं तो हम साफ करे देते हैं प्रभु महादेव कि मुक्ति हमें मृत्यु से चाहिए, अमृत से नहीं। <laughs> बंधन से मुक्ति देना, मुक्ति से ही मुक्ति मत दे देना। ये ना हो कि कह दे कि हमें तो हमारी फ्रीडम है भाई, मुक्ति की बात है, हम सोने चले गए। और अहंकार यही करता है, वो सबसे ज्यादा किससे दूर भागता है? अमृत से दूर भागता है। वो अमृत से दूर भागता है। जब वो अमृत से दूर भागता है, इसीलिए फिर उपनिषदों को प्रार्थना करनी पड़ती है क्या कि अस तो माँ सतगमय और मृत्योर्मा अमृतम गमय। अगर हम अमृत की ओर प्राकृतिक रूप से ही भाग रहे होते तो क्यों प्रार्थना करनी पड़ती कि हमें मृत्यु से अमृत की ओर ले चलो, असत से सत की ओर ले चलो, अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। ये प्रार्थना करनी ही नहीं पड़ती। पर हम ऐसे नहीं हैं, हमारी प्रकृति ऐसी है, हमारी वृत्ति ऐसी है कि मौका मिलते ही हम खट से भागते हैं मृत्यु की ओर, अंधकार की ओर। और किससे दूर भागते हैं? अमृत से दूर भागते हैं, प्रकाश से दूर भागते हैं। देखते नहीं हो आप लोगों को प्रकाश तक लाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, आपको जगाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। सोने को तैयार, खट, अभी मौका मिले मैं बोल दूं अरे मेरा गला खराब हो गया, फट से सब भागेंगे, हाँ सो जाओ सो जाओ सो जाओ। और उसके पंद्रह मिनट बाद बोलूं गला ठीक हो गया वापस आ जाओ, तो कोई उठने को तैयार ना हो, बोले अब तो सो गए। मृत्यु की ओर भागने को हम तैयार हैं, अंधकार अज्ञान की ओर भागने को तैयार है, प्रकाश की ओर खींच खींच के लाना पड़ता है, बड़ी मेहनत का काम है, जान लग जाती है। समझ में आ रही? तो मां अमृतात, जैसे जैसे कराह हो, हाँ, जैसे किसी की पूरी वेदना प्रकट हो गई हो इन शब्दों में कि नहीं अमृत से दूर मत कर देना, अमृत से दूर मत कर देना, और मेरी एक एक कोशिका लगी हुई है मुझे अमृत से ही दूर करने में, अमृत से दूर मत कर देना। अमृत क्या? ओम बताएगा। ओम ने क्या बताया? अमृत कहाँ है?
वही चौथे में, तुरीय में अमृत है। ये जो तीनों अवस्थाएं हैं किसकी हैं? चेतना की हैं। और चेतना क्या होती है? अहम के आसपास जो कुछ घूम रहा है उसको चेतना कहते हैं, है ना। अहम के इर्द गिर्द जो कुछ है उसको चेतना कहते हैं। चेतना के हमेशा दो ध्रुव होते हैं, जिसमें से एक ध्रुव अहम होता है। जब भी आप कहते हो कि आप सचेत हो तो आप कहते हो मैं सचेत हूं, मैं, मैं। तो एक, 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 एक सब्जेक्ट होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, और मैं ही सब्जेक्ट होता है। चेतना के हमेशा दो ध्रुव होते हैं, विषय, विषयता। विषय सामने है ऑब्जेक्ट, और विषयता सब्जेक्ट आप हो, ठीक है। तो चेतना जो है वो अहम के आसपास का जो पूरा, उसको हम मन भी बोलते हैं बहुत बार, मन, मन, ठीक है। तो ओम ने ही हमें बता दिया है कि अमृत क्या है। ये जो पूरा मोहल्ला है मैं के आसपास का, ये किन विषयों से भरा हुआ है? ये प्राकृतिक विषयों से भरा हुआ है। और प्रकृति में जो आता है वो जाता है। प्रकृति माने मृत्यु, प्रकृति माने आने जाने का, आवत जावत, जन्म मृत्यु का खेल। तो अमृत है वो जो प्रकृति के आगे है। ऋषि अष्टावक्रम से क्या बोलते हैं? त्वम प्रकृति परे, तुम वो हो जो प्रकृति से आगे के हो, वही अमृत है। प्रकृति में तो जन्म है, मृत्यु है, जन्म है, मृत्यु है। तुम वो हो जो प्रकृति से आगे के हो। तो जब अमृत में जाने की बात हो रही है तो तुरीय में, मौन में जाने की बात हो रही है। चेतना के तीनों तलों का अतिक्रमण करने की बात हो रही है, तीनों अवस्थाओं का अतिक्रमण करने की बात हो रही है। हम्म? ओम को आप सहारा बनाइए और उससे पूरा मंत्र आपको स्पष्ट हो जाएगा, और उस स्पष्टता के बिना मंत्र जाप से लाभ नहीं होता। समझ में आ रही बात? वेदांत, वेदांत का एकमात्र जो उद्देश्य है, आप कोई पूछे वेदांत का प्रतिपाद्य विषय क्या है, तो आदर्श तौर पे आप कहेंगे मुक्ति, और व्यवहारिक तौर पे कहेंगे माया। ठीक है। मुक्ति के अलावा कोई उद्देश्य है ही नहीं। तो वो लिखा हुआ है बंधनान मृत्यु और मुक्षीय। कोई पूछे वेदांत किस लिए है? इसलिए बंधनान मृत्यु और मुक्षी, इसलिए, बस इसीलिए ये है। बंधन से, मृत्यु से मुक्ति मिले, बंधनान मृत्यु और मुक्षीय। और वेदांत का कोई उद्देश्य नहीं है। आप क्या खाते हो, क्या पहनते हो, कहाँ जाते हो, कहाँ रहते हो, आप जानो, हमें क्या मतलब। आप जो करोगे सब ठीक करोगे अगर आपके जीवन में अमृत आ गया है। वेदांत कहता है जीवन में अमृत आ जाए, बाकी हमें लेना देना नहीं। करे महाराज विवाह किस पद्धति से करें बताइए, वेदांत में क्या बोला गया विवाह के बारे में? अरे प्रभु, वेदांत इन सब बारों के कुछ नहीं बोलता इन विषयों पर कि तुम विवाह करो कि नहीं करो, करो तो किस पद्धति से करो, कितने फेरे लें, सीधे लें कि उल्टे लें, आग कैसे जलाएं, जलाएं कि नहीं जलाएं, कि उसी में कूद जाएं, कुछ नहीं वेदांत इस बारे में बोलता। ये सब तुम जानो, तुम जानो, तुम्हारा खेल जाने, तुम्हारी माया, हमें कोई लेना देना नहीं। हम बात सिर्फ किसकी करते हैं? मुक्ति की करते हैं, क्योंकि मुक्ति नहीं तो ये बाकी जो कुछ भी कर रहे हो ये बकवास, इससे क्या मिलेगा। हाँ, ये सब करने से अगर मुक्ति की दिशा बढ़ सकते हो तो भली बात। ये सब जो हम पढ़ रहे हैं, हम अष्टावक्र गीता में वेदांत संहिता के में श्रृंखला में साथ में है, ये सब कुछ किस लिए है? आपका ज्ञानवर्धन हो जाए इसलिए है? बोलो, ये सब इसलिए ताकि आपको आपसे छुटकारा मिल सके, इसी को मुक्ति कहते हैं। आप जो बने बैठे हो यही आपकी तकलीफ है। आप जो बने बैठे हो झूठ मूठ, ये जो आपने व्यक्तित्व का लबादा ओढ़ रखा है, ये आप उतार दो, यही वेदांत का लक्ष्य है। हम्म, बंधनान मृत्योर मुक्षी, बंधनों से मुक्ति, बंधनात् मुक्ति, मां अमृतात्। जैसे किसी ने बिल्कुल डर के कहा नहीं नहीं नहीं, ये ना कर देना कि मुक्ति के नाम पे हमें अमृत से ही दूर कर दिया। अपने ही अहंकार को संबोधित करके जैसे किसी ने कहा हो कि महादेव मेरे अहंकार पर इतनी कृपा कर देना कि कहीं मैं अमृत से ही दूर ना हो जाऊं, कि बंद करो रे, सोने का समय हो गया, अब अमृत बंद करो, सोने का समय हो गया, अमृत से दूर नहीं होना है। तो ओम से शुरुआत है और मां अमृतात पर अंत है। और ओम ने ही कहा है, देखो सब बता दिया, लेकिन एक बात समझ लेना, सारी बातें व्यर्थ हो जाएंगी अगर अमृत से दूर हो गए। और अहम के पास ये बड़ी एक दुर्भाग्यपूर्ण शक्ति है, ताकत है, चुनने का अधिकार का चुनाव है उसके पास। हम्म, वो इस अधिकार का दुरुपयोग कर सकता है, गलत चुन सकता है, वो अमृत से दूर हो जाने का चयन कर सकता है। तो मैं कभी भी अपने अधिकार का दुरुपयोग न कर लूं, मां अमृतात। मैं कभी भी दूर होने की अपनी क्षमता में, अपने अधिकार में अमृत से दूर ना हो जाऊं, मां अमृतात, ओम मां अमृतात, ओम मां अमृतात। ये भी अपने आप में मंत्र, जैसे ओम अपने आप में मंत्र होता है ना, वैसे ये भी अपने आप में मंत्र है।
अभी आप लोग सब बताइएगा, पुष्टि बढ़ाने से क्या अर्थ है और पुष्टि कैसे बढ़ती है? कमजोरी को दूर करके पुष्टि बढ़ती है। कमजोरी बाहर की पुष्टि बढ़ती है कुछ जोड़ करके। यहाँ भाई जो जरा थोड़ा प्रोटीन लाओ, प्रोटीन, प्रोटीन से कुछ जोड़ो। और भीतर की पुष्टि कैसे बढ़ती है? कुछ हटा करके। तो पुष्टिवर्धनम, महादेव पुष्टि का वर्धन करते हैं, कैसे? कुछ हटा करके। इसीलिए उनका संबंध तांडव और प्रलय से है। वो हटाते हैं, वो तोड़ते हैं, वो तोड़ते हैं। इसीलिए जब भी वेदांत की बात आती है वहां पर उच्चतम स्थान फिर शिव का होता है, क्योंकि वेदांत की आधारशिला ही नेति नेति है। नेति नेति माने तोड़ना, नकारना, और शिव तोड़ते हैं, नकारते हैं। आप ऋषिकेश में शिव की नगरी है, वेदांत की नगरी है, तोड़ते हैं। शिव का काम है तोड़ना, और यही वेदांत का काम है, तोड़ना, हटाओ। क्या तोड़ रहे हो? लगता है टूटेंगे, हड्डी टूट जाएगी क्या? नहीं, आपकी कैद की सलाखें टूटेंगी। तो पुष्टिवर्धनम माने मैंने जो झूठ मूठ की कमजोरी पकड़ रखी है, मुझे वो हटा हटा देनी है। बड़ी पुरानी कहानी है, आपने सुनी होगी, बच्चों की कहानी है, अब समझ में आएगा पुष्टिवर्धन का अर्थ। हाथी छोटा सा था, पैदा हुआ, एक साधारण रस्सी से उसको एक साधारण खूंटे से बांध दिया। उसने जोर लगाया, हट नहीं पाया, छोटा था। उसने पाँच सात दफ़े जोर लगाया, पंद्रह बीस दिन जोर लगाया, कुछ नहीं हुआ। अब पंद्रह बीस दिन बहुत होते हैं, आदत बन गई उसको, पक्का हो गया भरोसा कि मैं इस रस्सी को, इस खूंटे को तोड़ नहीं सकता। हाथी डेढ़ साल का हो चुका है, उसको भरोसा है कि मैं रस्सी से बंधा ही रहूंगा, ये खूंटा तो बड़ी भारी बात है। हाथी कमजोर है, देखिए ना, उस खूंटे को भी नहीं तोड़ पा रहा। कैसे हम उसकी पुष्टि बढ़ाएं? क्या हाथी को कुछ और गन्ना वगैरह खिलाएं? नहीं, हाथी के मन से ये भाव हटाएं कि तू कमजोर है। यह है पुष्टिवर्धनम। उसे गन्ना नहीं खिलाना है, कुछ तोड़ना है। क्या तोड़ना है? खूंटा टूटे इससे पहले भ्रांति टूटेगी, मान्यता, धारणा टूटेगी। धारणा टूट जाएगी तो खूंटा उखड़ जाएगा। किसी ने आके कहा, हाथी तुम वो नहीं हो जो तुम अपने आप को समझते हो, तुम अपनी परंपरा पे ही अटके हुए हो। परंपरा माने अतीत, और अतीत में तुम क्या थे? छोटू। तुम अभी भी वहीं पे अटके हुए हो छोटू, तुम हो नहीं, तुम पहचानो तुम कौन हो। जरा एक जोर लगाओ, हाथी ने जरा सा जोर लगाया, रस्सी टूट गई, खूंटा उखड़ गया। यह है पुष्टिवर्धनम। पुष्टिवर्धनम माने जो तुम अपने आप को मानते हो उससे किनारा करो। ओम यही कहता है, तीन को छोड़ो चौथे में आओ, तीन की नेति नेति कर दो, हटाओ तीन को।
चौथे में आओ, वो चौथे हो तुम, और जो चौथा है वो फिर असीमित है, अपरिमित है, अनंत है, अथाह शक्ति का भंडार है वो, वहां तुम्हें फिर कोई नहीं रोक सकता, आत्मा अजेय है। जो कोई अहंकार बन के जिएगा, जो संसारी बन के जिएगा, उसकी हार हो गई भले वो हजार लड़ाइयां लड़े, और जो आत्मा हो गया वो जीता ही हुआ है भले वो हजार लड़ाइयां हारे। जो भ्रम में है वो हजार लड़ाइयां जीत के भी हारा हुआ भिखारी है, और जो जागृत हो गया वो लड़ने से पहले ही विजेता है। समझ में आ रही बात? त्र्यंबकम समझ गए, सुगंधिम समझ गए, पुष्टिवर्धनम समझ गए, उर्वारुकम समझ गए। जैसे जैसे ज्ञान बढ़ता जाता है, उर्वारुकम से क्या आशय है, जैसे जैसे ज्ञान बढ़ता जाता है वैसे वैसे वो जो बेल है जो आपको प्रकृति से, धरती से, ज़मीन से, प्रथा से जोड़ती है, उससे आप स्वयं ही अलग हो जाते हो। ये आपके पकने की निशानी है कि जो कुछ आपको ज़मीन से जोड़ कर रखे हुए थे, ज़मीन माने प्रकृति से जोड़ के रखे हुए थे, आप स्वयं ही उससे अलग हो। तो प्रार्थना हो रही है जैसे वो अलग हो जाता है वैसे ही हम भी अलग हो जाएं। ये कोई ऐसा नहीं है कि ये शारीरिक मृत्यु की बात हो रही है। अरे भाई, जहाँ ओम है वहाँ शारीरिक मृत्यु वगैरह से क्या लेना देना। ये भीतरी मृत्यु की बात हो रही है, ये महामृत्यु की बात हो रही है, हुँ? ये ये जीवित मृत्यु की बात हो रही है जिसमें मृत्यु जीवित रहते ही हो जाती है, ये उस मृत्यु की बात हो रही है। तो बंधनान मृत्योर्मुक्षी, ये भी आप समझ गए, मामृतात् भी समझ गए। ये है, अब समझने के बाद एक स्मरण पर्याप्त होगा, फिर अनुगूंज चलती है उसकी, फिर दोहराना नहीं पड़ता होठों पे या मन में नहीं दोहराना पड़ता। हुँ? कहना था सो कह दिया, अब कुछ कहा न जाए, एक रहा दूजा गया दरिया लहर समाए। अब बार बार क्या कहें? हम्म? रहीमन बात अगम्य की कहत सुनन की नाई। ये बार बार कहने सुनने की बातें नहीं होती है कि होठों से दोहरा रहे हो, होठों से दोहरा रहे हो। जे जानत ते कहत नहीं, कहत ते जानत नहीं। बार बार कहने से नहीं हो जाएगा कुछ, इससे बस तुम्हारी अज्ञानता पता चलेगी या झूठा ज्ञान पता चलेगा।
जी आचार्य जी, इतना ही। धन्यवाद।
जी।
नमस्ते आचार्य जी।
जी कहिए।
आचार्य जी, अ, मेरा प्रश्न पहले कुछ और, और था, लेकिन ये जो मंत्र आपने अभी उसका अर्थ समझाया, तो उससे मुझे उससे भी थोड़ा सूक्ष्म एक प्रश्न अभी सुझाया है जो मुझे अभी योग्य लग रहा है रखने के लिए। तो जैसे आपने ये महामृत अर्थ जो शब्द का समझाया, तो उस शब्द में आपने वो शब्द का जो भाव पकड़ा है वो मतलब, अ, पहले तो श्लोक का अर्थ ही पता नहीं था, वो योग्य अर्थ आज पता चलना चला है। और उसमें भी आप जो भाव आपने बताया कि वो एक करा है कि महामृत मतलब अमृत से हमें दूर मत करना, तो वो भाव शब्दों का मतलब सत्रों काफी सत्रों में जो भी मैं सु-, सुनता आता हूँ वो शब्दों के भाव मतलब पहुंचते नहीं है, वो जैसे शब्द आते हैं लेकिन वो मेरे, मेरे तक आते वो जैसे मुर्दा जैसे हो जाते हैं शब्द, मतलब समझ लेता हूँ लेकिन वो भाव, अ, रहता नहीं है मेरे साथ।
एक एक बात पकड़ लो, बाकी सारी बातें वो बात समझाती है, मैं नहीं समझाता। ऐसी सी बात है जैसे यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में बीच में हम्म उसको कह दो कि एक कंपाइलर बैठा हो, हम्म या अनुवादक ट्रांसलेटर बैठा हो, वो एक बीच में होना ज़रूरी है। वो एक है तो मेरी सारी बातें आप तक पहुंच जाएंगी, वो एक बीच में नहीं है तो मैं हज़ार बातें करूं एक बात नहीं पहुंचेगी। वो एक चाहिए। वो एक आज कौन था? प्रणव, ओम। हम्म ओम मुक्ति की प्रार्थना है। मुझे मुक्त करो, ये जो संसार मैंने बना रखा है, सिर्फ जागृति में नहीं, मैंने जो सपनों में भी संसार बना रखा है, मुझे उससे भी मुक्त करो। सिर्फ सपनों ही भर में नहीं, और गहरी नींद में जो मैंने संसार बना रखा है, मुझे उससे भी मुक्त करो। ये मुक्ति की प्रार्थना है ओम। हम ओम ऐसे कह देते हैं जैसे ओम कोई रिवाज हो गया, कोई प्रचलन हो गया, कोई बस शुभ संकेत हो गया। ओम को समझे बिना कैसे मुक्ति मिलेगी? तो ओम ने पूरा मंत्र समझा दिया।
जी।
मुक्ति भूलिएगा नहीं। हाँ, भारत में जो सबसे ऊंचा महत्व दिया गया, बड़े सम्मान की बात समझी गई है, पुरुषार्थ में भी जिसको चरम माना गया है वो यही है, मोक्ष, मुक्ति। बाकी सब धूल है और कुछ नहीं। इसीलिए तो भारत विशिष्ट है।
जी।
पुरुषार्थ में उच्चतम क्या, केंद्रीय क्या, मोक्ष। और संसारियों में उच्चतम कौन? जो कमलवत रहे, कि है तो संसार में लेकिन फिर भी संसार की बूंद उस पर टिकने नहीं पाती।
जिसको ज़ेन में कहते हैं, और पुराने, पुरानी जो <clears throat> ग्रीस भी फिलोसफर्स थे उनमें से किसका है ये कि cross the river without getting your feet wet. हाँ, हेराक्लिटस का है, देखिए शायद हेराक्लिटस का है। ये भारत की अमूल्य देन रही है कि संसार में ऐसे जियो जैसे संसार के नहीं हो। दुनिया में हूं, दुनिया का तलबगार नहीं हूं, बाजार से गुजरा हूं, खरीदार नहीं हूं। ऐसे जियो, दुनिया के होके भी दुनिया से अनूठे, तब बादशाह हो, तब राजा हो। और इसी को सन्यास कहते हैं। सन्यास माने ये नहीं कि घर से भाग गए, कि दुनिया में है लेकिन दुनिया के तलबगार नहीं है, दुनिया के ग्राहक नहीं है, दुनिया के सामने भिखारी बन के नहीं खड़े हैं, ये मिल जाए वो मिल जाए, सौ तरह की कामनाओं का कटोरा फैलाए नहीं खड़े हुए हैं।
और आचार्य जी मतलब ये जो मैंने कहा कि क्योंकि धर्म अर्थ काम जो सामान्य जीवन मेरा है वहाँ तो मैं पिट ही रहा हूँ, वहाँ मैं हार रहा हूँ, लेकिन मुझे यहाँ वैसे पिटना नहीं है मुझे, तो इसीलिए जो भाव मुझे आना चाहिए उस लड़ाई में लड़ने के लिए, वो भाव मैं शब्दों में ढूंढ रहा हूँ। लेकिन
वो भाव तो मेरे भाई प्रेम से ही आएगा, आग होनी चाहिए दिल में।
हम्म।
हम्म, सोते जागते लगातार वो आग दहकती रहे। वो आग जब जब प्रेमी की ओर देखती है तो तो प्रेम कहलाती है, और वो आग जब संसार की ओर देखती है तो जलाती है। वो संसार को ईंधन की तरह इस्तेमाल करती है। जो जो ठंडे लोग हैं ना, उनका कुछ नहीं हो सकता, उन्हें कोई मंत्र समझ में नहीं आना, ना उन्हें ओम समझ में आना, ना उन्हें महामृत्युंजय मंत्र समझ में आना, ना उपनिषद समझ में आने। गायत्री मंत्र का बहुत लोग करते हैं, और भी कोई कोई उन्हें मंत्र समझ में नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा, वो दोहराते रहे। तोता इतना दोहराता है, क्या पाता है? पहले तोते दोहराते थे, अब मोबाइल फ़ोन दोहराते हैं, लोग सुबह सुबह घरों में लगा देते हैं, क्या मिल जाएगा? समझते तो कुछ हो नहीं, क्योंकि तुम्हारे पास प्रेम तो है नहीं। अब प्रेम के नाम पे तुम्हारे पास कामना है, वासना है, ममता है, जहाँ जाकर अटक गए उसको कह देते हो ये तो प्रेम है, प्रेम है, वो प्रेम थोड़ी ही है।
तो आचार्य जी क्या ऐसा मैं अभ्यास में ला सकता हूँ कि मतलब संसार में भी जो अभी जो भी कर्म कर रहा हूँ तो उसमें मैं केंद्र में अपने सतत मुक्ति के भाव को ही बनाए रखूँ?
यही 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 तो जो कुछ भी हो रहा है पूछो, ये फंसा रहा है या आज़ादी दे रहा है? हम्म, इसमें मैं गिर रहा हूं कि उठ रहा हूं? गिरा कि उठा, पूछो बार बार।
लड़ा या घुटने टेके? जीता हारा नहीं कहा मैंने, लड़ा कि लेटा ये पूछा मैंने। हम तो साष्टांग दंडवत होते हैं ना, पूरा बिछ गया, लड़ने की क्या संभावना है? लड़ो, तब उपनिषद खुलेंगे आपके लिए, तब आपसे फिर त्र्यंबकम महादेव बात करेंगे। जो लड़ नहीं सकता वो क्या, कुछ नहीं। आप पुरानी कहानियां भी पढ़ते हो तो उसमें यही तो रहता है, जब होता है ना कि अब रावण का भी पढ़ोगे कि रावण ने बड़ी साधना की तो महादेव प्रकट हुए, ठीक है, वो प्रतीकात्मक कहानियां हैं। अब ये मत मान लेना कि सचमुच कहीं पर रावण खड़ा था और सचमुच कहीं पे, सचमुच माने इंद्रियगत रूप से, पर वो बहुत सुंदर कहानियां हैं और बहुत मार्मिक सीख देती हैं। लड़े बिना शिव नहीं निकट पाओगे अपने। रावण भी लड़ रहा है, किससे लड़ रहा है? स्वयं से लड़ रहा है। साधना माने स्वयं के विरुद्ध लड़ाई। जो लड़ नहीं सकता उसके लिए न शिव है, न ओम है, न उपनिषद, न वेदांत, न मंत्र, न जिंदगी, न सम्मान, न गरिमा, कुछ नहीं है उसके लिए। तभी तो संत कबीर ने सूरमा की ऐसी महिमा गाई है, लड़ाका चाहिए, लड़ाका। पुरजा पुरजा कट मरे तबहू न छाड़े खेत। खेत माने रणक्षेत्र। ऐसा लड़ाका चाहिए। जो ऐसा लड़ाका होता है उसको ओम समझ में आ जाता है, उसी को समझ में आएगा। जो लड़ नहीं सकता ओम उसके लिए नहीं है, मुक्ति उसके लिए नहीं है।
तो ये जो प्रेम का भाव है, शायद वो लड़ते लड़ते ही, मुक्ति के लिए लड़ते लड़ते ही आखिर में ही शायद वो उद्धृत हो। अभी
प्रेम आखिरी बात नहीं होती बाबा, प्रेम तो पहली बात होती है। प्रेम के बिना कैसे लड़ लोगे? प्रेम के बिना तो लेट जाओगे। प्रेमी को लड़ता पाओगे और अप्रेमी को लेटा पाओगे। वो बिछ जाता है, जहां पाता है बिछ जाता है। प्रेमी लड़ने को तैयार और अप्रेमी सोने को तैयार। मैंने तो वास्तविक प्रेमी की सांसारिक रिश्तों में भी, एकदम सांसारिक बात उस तल पर, सांसारिक रिश्तों में भी वास्तविक प्रेमी की पहचान ये बताई थी कि वो जिससे प्रेम करेगा उससे लड़ेगा बहुत।
और जो अप्रेमी होगा वो जहां बोलेगा प्रेम है तहां कहेगा चलो अब लेट जाते हैं। अप्रेमी का काम है आपको लिटा देना, सुलाना, आओ सोते हैं साथ में। और प्रेमी का काम है आपको जगाना और आपसे ही लड़ जाना। जो आपसे लड़ नहीं सकता वो आपका प्रेमी कहाँ है? कहीं ये क्या करवा रहे हैं, सब लड़कों लड़वा के ही मानेंगे हैं? मैं क्या करूं, मैं हूं ही ऐसा। ये बहुत हो गया भाई, लेटना बिछना समर्पण। समर्पण एक के सामने किया जाता है, वो सब समर्पण थोड़ी है जो जिंदगी भर में दुनिया भर में करते फिरते हो।
तो बाहर संसार में कहीं हथियार नहीं डालने और भीतर मुक्ति के लिए प्रेम जगाए रखना है।
हम्म, मरना भी तो ऐसे मरना, ले जा रहे हैं जलाने के लिए, लेकिन ये ये ऐसे ही रहे, अकड़ जाना ऐसे ही।
जी, बहुत सही बात। आपकी बहुत अनुकंपा रही है आचार्य जी, मतलब पीट तो रहे लेकिन एक सांत्वना मिलती है कि मुक्ति के लिए।
सांत्वना नहीं, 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 सांत्वना वाली कोई बात ही नहीं है। सांत्वना मत मांगना किसी से, कोई सांत्वना नहीं चाहिए। पिटने में ही गरिमा है, सांत्वना तो कमजोर लोगों को चाहिए होती है। हम पिटे हैं, हम इसकी उद्घोषणा करेंगे ना। सांत्वना तो हरंतों के लिए होती है, जो हार जाता है उसको सांत्वना देते हैं, अरे कॉन्सोलेशन है ले लो। हमें काहे का कॉन्सोलेशन चाहिए, हमारे पास लिबरेशन है, कॉन्सोलेशन अपनी जेब में रखो।
जी जी, बहुत धन्यवाद आचार्य जी आप,
हम्म।
thank you very much.
सूरा सोई सराहिए, लड़े मुक्ति के हेत। सूरा सोई सराहिए, लड़े मुक्ति के हेत। पुरजा पुरजा कट पड़े, तो भी न छाड़े खेत रे साधो, तो भी न छाड़े खेत। सूरा सोई सराहिए, लड़े मुक्ति के हेत। सूरा सोई सराहिए, लड़े मुक्ति के हेत। पुरजा पुरजा कट पड़े तो भी न छाड़े खेत रे साधो, तो भी न छाड़े खेत। गगन दमामा बाजिया पड़े निशाने घाव। गगन दमामा बाजिया पड़े निशाने घाव। खेत बुहारे सूरमा मोहे मरण का चाव रे साधो, मोहे मरण का चाव। गगन दमामा बाजिया पड़े निशाने घाव। गगन दमामा बाजिया पड़े निशाने घाव। खेत बुहारे सूरमा मोहे मरण का चाव रे साधो, मोहे मरण का चाव।
सभी को मेरा नमस्ते, और अगर आचार्य जी भी सुन रहे हैं तो उन्हें भी शत शत नमन। मेरा नाम एकता है, मैं बैंगलोर से हूँ और पिछले तीन वर्षों से आचार्य जी से जुड़ी हुई हूँ। ऑनलाइन सत्रों से मेरा जुड़ना पिछले साल सितंबर माह से हुआ। गीता समागम से शुरू किया था और उसके बाद नवंबर में बाकी के तीन सत्रों से भी मैं जुड़ गई। ये थोड़ा सा परिचय, बाकी काफी परिचय छूटते जा रहे हैं। जैसा आज आचार्य जी ने एक प्रतिभागी से भी कहा कि बहुत सी कहानियां पकड़ रखी हैं, छोड़नी है, तो मैं समझ रही हूँ मेरे साथ भी थोड़ा काफी कुछ ऐसा हो रहा है कि <laughs> कहानियां छूट रही हैं। पीछे एक लंबी जर्नी जो भी तय करके आए, कहाँ पैदा हुए, वहां से कैसे कैसे परिस्थितियां कहाँ कहाँ तक लेती चली गई, तो बहुत कुछ छूटा है और भी छूटेगा जहां तक समझ रही हूँ मैं, हिम्मत बढ़ रही है। आज का सत्र अपने आप में मेरे लिए ज्ञान की बहुत छोटी छोटी छोटे छोटे मोतियां मोती लेके आया, मतलब बहुत सारी जगहों पे अलग अलग बातें निकल के आई समझने के लिए, जीवन में लाने के लिए।